सैंडविच खाना ना हर किसी को पसंद होता है, चाहे बच्चे हो या बड़े। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ super tasty, super healthy potato sandwich की रेसिपी। Potato sandwich बनाने के लिए मैंने दो उबले हुए आलू ले लिए हैं और अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। और ये देखिए हमारे आलू मैश हो गए हैं। सैंडविच को हेल्थी बनाने के लिए हम इसमें डाल देंगे कुछ सब्जियाँ। शिमला मिर्च को मैंने बहुत ही बारीक काट लिया है और इसे मैं डाल दूँगी। बीटरूट को भी मैंने घिस लिया है और इसे हम डाल देंगे। बीटरूट डालने से ना इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है और कलरफुल भी बनता है सैंडविच। और इस पर हम डाल देंगे गाजर। गाजर को भी मैंने घीस लिया है। सैंडविच को और टेस्टी बनाने के लिए इसमें मैं डाल दूँगी चीज़। चीज़ मैंने तीन बड़ा चम्मच डाला है। चीज़ की जगह आप पनीर भी डाल सकते हैं। चिली फ्लेक्स डाल देंगे एक चम्मच और ऑरिगेनो डाल देंगे एक चम्मच। इसमें हम डालेंगे नमक। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है और सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। दोस्तों, आप सब्जियाँ इसमें आप अपने पसंद की कोई भी डाल सकते हैं। आप इसमें पत्ता गोभी, पनीर भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। और ये देखिए मैंने सभी को अच्छे से मिला लिया है। स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। सैंडविच बनाने के लिए मैंने वाइट ब्रेड ले ली है। आप चाहे तो इसकी जगह ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। और ये देखिए मैं ब्रेड में टमाटो सॉस लगा दूँगी। आप चाहे तो टमाटो सॉस की जगह मेयोनीज भी लगा सकते हैं। और ये देखिए मैंने टमाटो सॉस दोनों ब्रेड स्लाइस में लगा दिया है। बाकी की ब्रेड में हम लगा देंगे हरी चटनी। बस इस तरह से ब्रेड के ऊपर टमाटो सॉस और हरी चटनी लगा लेना है। अब हम ब्रेड के ऊपर लगा देंगे स्टफिंग जो हमने बनाई थी ना पटेटो की, उसे हम लगा देंगे अच्छे से। और ये देखिए मैं दूसरी ब्रेड में भी लगा देती हूँ। और बस हमें करना क्या है, जो ग्रीन चटनी वाली ब्रेड थी ना उसे हम इसके ऊपर रख देंगे। दोस्तों, आप इस Potato Sandwich को ना एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। बस इस तरह से हमें स्टफिंग वाली ब्रेड को ढक देना है और थोड़ा सा ऊपर से हम दबा देंगे। तो चलिए सैंडविच को हम ग्रिल कर लेते हैं। पैन के ऊपर मैंने लगा दिया है घी। मेरे पास में घी था तो मैंने घी लगाया, आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं। बस इस तरह से ग्रिल पैन के ऊपर ब्रेड रख देंगे और दोनों ब्रेड के ऊपर घी लगा देंगे। सैंडविच को ना हम लो मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से हम सेक लेंगे। और अगर आपके पास में ग्रिल पैन नहीं है तो आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं। बस इस तरह से हमें पलटते हुए सैंडविच को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। और ये देखिए मैंने दोनों तरफ से सैंडविच को अच्छी तरह से सेक लिया है। और ये हमारा super tasty super healthy potato sandwich बनके तैयार हो गया है। देखा ना आपने, सैंडविच को बनाने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा और इसका टेस्ट ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। और ये देखिए मैं इसको काट के दिखाती हूँ, अंदर से देखिए कितना कलरफुल दिख रहा है। आपको मेरी सैंडविच की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ में सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ में।